Hello friends, welcome on my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, कैसी आपकी प्रिपरेशन चल रही है? हम आपको टीजीटी और पीजीटी के कुछ practice sets करा रहे हैं आपको। तो आज पीजीटी के practice set 2 है हमारा, इसको सॉल्व करेंगे आज हम। तो चलिए शुरू करते हैं आज वीडियो आज की। जो लोग चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो क्वेश्चन नंबर 1 से थर्ड तक आपको आंसर करने हैं। Point out the part of speech of the underlined words in the following sentences. In sentences में आपको अंडरलाइंड वर्ड्स जो दिए हैं आपको, इनकी parts of speech point out करनी है कि इनमें कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच दिया गया है। देखिए question number 1, everybody joins hands and dances round. कि एवरीबडी, सबने हाथ मिलाया और, और जो है डांस शुरू कर दिया। ओके, राउंड, यहाँ पे आपको राउंड जो वर्ड दिया गया है ये अंडरलाइन किया हुआ है और इसका पार्ट ऑफ स्पीच आपको बताना है कौन सा है इसमें, जैसे कि नाउन, एडवर्ब, एडजेक्टिव या फिर वर्ब, कौन सा इसमें पार्ट ऑफ स्पीच पूछा गया है। तो जो आपका राउंड है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 में आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। यह यहाँ एडवर्ब का काम कर रहा है और एडवर्ब का क्या काम होता है, ये एडजेक्टिव या किसी एडवर्ब को, सॉरी जो एडजेक्टिव होता है या वर्ब होती है उसको मॉडिफाई करने का काम करता है एडवर्ब। तो ये यहाँ जो राउंड है ये वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है कि डांस कर रहे थे चारों ओर घूम के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 2, there was a great round of applause. देखिए अब यहाँ पर आप, यहाँ पर भी आपको राउंड वर्ड ही दिया गया है, फिर से इसकी पार्ट ऑफ स्पीच फाउंड करनी है। वहाँ पे आपका फर्स्ट क्वेश्चन में ये आपका एडवर्ब था और जो सेकंड क्वेश्चन में है ये आपका नाउन का काम कर रहा है। ये ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। There was a great round of applause. Okay, देखिए यहाँ जो ग्रेट है एडजेक्टिव है आपका। पहले, सबसे पहली बात तो ये है कि किसी भी नाउन से पहले आने वाला जो वर्ड होता है वो हमेशा ही आपका एडजेक्टिव होता है, क्योंकि जो ग्रेट है ये राउंड को आपका मॉडिफाई कर रहा है कि there was a great round of applause. Next question देखते हैं third, Vasco da Gama was the first to round the Cape of Good Hope. जो वास्को डी वास्को डी गामा थे आपके, was the first to round the Cape of Good Hope. Cape of Good Hope को सबसे पहले इन्होंने जो था राउंड लिया था, इसका मतलब सबसे पहले इन्होंने इसका चक्कर लिया था। तो यहाँ पर आपका जो राउंड है ये आपका काम कर रहा है वर्ब का। ओके, देखिए यहाँ पर राउंड तीन क्वेश्चंस में अलग-अलग पूछा गया आपका, पहले में एडवर्ब, सेकंड में नाउन और थर्ड में आपका वर्ब का काम कर रहा था ये। ठीक है, तीनों में ही अलग-अलग पार्ट ऑफ स्पीच पूछा गया था, तो इसी ऐसे ही आपको क्वेश्चन में फाइंड करनी है पार्ट ऑफ स्पीच।
क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, which poem of T S Eliot was made from the unused material of murder in the cathedral. कौन सी पोएम है टी एस इलियट की जो मर्डर इन कैथेड्रल के अनयूज्ड मटेरियल से बनी हुई है। ओके, तो क्वेश्चन नंबर फोर जो है इसमें आपका बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, ब्रंट नॉर्टन। ओके, यहाँ पर ब्रंट नॉर्टन राइट ऑप्शन होगा। और जो आपके टी एस इलियट थे उनका जो बर्थ था वो एटीन एटी एट में हुआ था और उनकी डेथ नाइनटीन सिक्सटी फाइव में हुई थी। ओके, नेक्स्ट देखिए five question, in the Waste Land who speaks the following lines. Waste Land में ये लाइनें कौन बोलता है? Though blind throbbing between two lives old man with wrinkled female breast can see. तो ये जो लाइनें हैं आपकी, क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट ऑप्शन होगा बी, टायरेसियस बोलता है इसमें। ओके, वेस्टलैंड में जो है टायरेसियस ये लाइन्स बोलता है और ये द वेस्टलैंड का नरेटर होता है जो टी एस इलियट के द्वारा लिखी गई है। द वेस्टलैंड का राइटर है टी एस इलियट और टी एस इलियट में ने ये नाइनटीन ट्वेंटी टू में लिखी थी। और टी एस इलियट का बर्थ अभी मैंने आपको बताया एटीन एट में, एटीन हंड्रेड एटीन एट्टी में इसका इनका बर्थ हुआ और नाइनटीन हंड्रेड सिक्सटी फाइव में डेथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who called the Waste Land a music of ideas. किसने कहा था वेस्टलैंड को एक music, a music of ideas? तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट होगा, एलन टेट ने इनको ए म्यूजिक ऑफ आइडियाज़ कहा था वेस्टलैंड को। Okay, written by T S Eliot. Question number seven देखते हैं, select from the following the name of the author on whose grave the words he choose himself are carved. इनमें से आपको चूज करना है ऑथर का नेम, किसने अपनी जो कब्र होती है उसके ऊपर अपने शब्दों को उसने पहले ही लिख लिया था, उसने खुद के लिए चूज़ किए थे वो वर्ड जो उसकी कब्र पर खोदे गए थे। Here lies one whose name was written water. यहाँ पर वो लेटा हुआ है जिसका जो नेम है वो पानी पर लिखा गया है, रिटन वाटर। ओके, तो सेवन का राइट ऑप्शन आपका कीट्स है। इन्होंने अपने डेथ से पहले ही अपने कब्र पर लिखे जाने वर्ड्स को चूज़ कर लिया था। और कीट्स जो है आपके, इनका जो बर्थ हुआ था कीट्स का वो सेवनटीन नाइन्टी फाइव में हुआ था और उनकी डेथ हुई थी एटीन ट्वेंटी वन में। और इनकी जो डेथ थी वो ट्यूबरक्लोसिस से हुई थी, तभी मात्र ट्वेंटी फाइव एज के थे, ट्वेंटी फाइव ईयर्स के थे ओनली, और ट्यूबरक्लोसिस से इनकी डेथ हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what caused John Keats death. John Keats की डेथ का कॉज बताना है, यानी कि उनका कारण क्या था। मैंने अभी आपको बताया कि ट्यूबरक्लोसिस से उनकी डेथ हुई थी at the age of twenty five. Okay, question number nine देखिए, Which of the following books was translated by John Keats? इनमें से कौन सी बुक है जो जॉन कीट्स के द्वारा ट्रांसलेटेड की गई थी? तो यहाँ पर नाइन का जो राइट ऑप्शन है आपका एनिड है। एनिड को जॉन कीट्स ने ट्रांसलेट किया था। ओके, और जो आपकी एनिड है ये एक लैटिन एपिक था, लैटिन एपिक पोएम थी ये, वर्जिल के द्वारा लिखी गई। जो इसका ओरिजिनल वर्जन था वो वर्जिल ने लिखा था और वर्जिल के द्वारा लिखी गई थी ये ट्वेंटी नाइन एंड से नाइन्टी बीसी के बीच में। ओके, इन्होंने लिखी थी ये। और आपकी ओडिसी जो है ये होमर के द्वारा लिखी गई है, होमर ने लिखी थी और ये ग्रीक एपिक पोएम है। ये आपकी लैटिन एपिक पोएम थी और ओडिसी आपकी ग्रीक एपिक पोएम थी। ठीक है, next, who said Keats was a Greek? किसने कहा कि कीट्स एक ग्रीक था? तो टेन का जो राइट ऑप्शन है आपका वो डी होगा। शैली ने इनको ऐसा बोला था कि ये ग्रीक थे। नेक्स्ट देखिए question number eleven, who has written the essay the odd benchers of the inner temple? किसने लिखा है ये essay the odd benchers of the inner temple? Hazlitt, Bacon, Charles Lamb या फिर मैथ्यू अर्नोल्ड। तो इलेवन में जो राइट ऑप्शन होगा आपका सी ऑप्शन होगा, चार्ल्स लैम्ब। चार्ल्स लैम्ब ने ये जो एसे है वो लिखा है चार्ल्स लैम्ब ने। The essay odd benchers of the inner temple is written by Charles Lamb. Next question देखते हैं। Mrs Battle's opinions on whist is an essay that has delighted generations of readers. We find it in, ये हमें मिलता है देखने को आपके essays of Elia by Charles Lamb. Charles Lamb ने लिखे थे एसेज ऑफ इलिया, बहुत ही फेमस है इनका ये एसेज ऑफ इलिया, और कई बार रिपीट भी हुआ एग्जाम में, तो आपको बहुत अच्छे से यह लर्न करके रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Thirteen, Lamb's essays of Elia were written eighteen twenty three, when were the last essays of Elia written? इनका जो एसेज ऑफ इलिया था वो एटीन ट्वेंटी थ्री में लिखा गया था, और जबकि जो लास्ट एसेज ऑफ इलिया है वो बताना है आपको फिर कब लिखा गया। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, एटीन थर्टी थ्री में जो लिखा गया आपका लास्ट एसेज ऑफ इलिया लिखा गया था। नेक्स्ट देखिए, Shelley's Adonais is a threnody bewailing the death of. Shelley की जो एडोनिस है ये थ्रेनोडी है, यानी कि डेथ ऑफ किसकी मौत पर है ये, किसकी मौत पर शोक है, एक शोक मनाया इन्होंने। एडोनिस जो है किसी की मौत पर इन्होंने लिखी थी, और ये थी जॉन कीट्स की डेथ पर लिखी गई। फोर्टीन में बी ऑप्शन राइट होगा आपका, जॉन कीट्स की डेथ पर इन्होंने ये लिखी एडोनिस। और एडोनिस जो पोएम थी अभी कब लिखी गई है, ये आपकी एटीन ट्वेंटी वन में लिखी गई थी शैली के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं fifteen, in which poem of Shelley do the following lines occur. कौन सी पोएम में शैली की लाइनें ली गई हैं वहाँ कहाँ से? O lift me as a wave, a leaf a cloud, I fall upon the thorns of life, I bleed. तो बहुत ही फेमस लाइन है ये और कई बार रिपीट हुई है एग्जाम में पहले भी। और यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो है राइट हो जाएगा, ode to the west wind. Ode to the west wind Shelley के द्वारा लिखी गई एक पोएम है और उसकी ही ये लाइनें यहाँ पर आपको दी गई हैं। और ये जो पोएम थी आपकी 1819 में आई थी। तो फ्रेंड्स पी बी शैली थे, इनका बर्थ हुआ था आपका 1792 में और इनकी डेथ हो गई थी 1822 में। 1792 में इनका बर्थ हुआ और 1822 में इनकी डेथ हो गई थी। ये भी बहुत जल्दी ही इनकी डेथ हुई थी, बहुत जल्दी, काफ़ी कम एज थी उस तब इनकी। नेक्स्ट देखिए question number 16, the title of Shelley's incomplete dream allegory is. जो शैली की इनकम्प्लीट ड्रीम एलेगरी थी इसका टाइटल क्या था? तो ये आपका था ट्रिम्प ऑफ लाइफ। ये इनकी एक अनफिनिश्ड वर्क है और ये जब इन्होंने 1922 में जब इनकी डेथ हुई 1922 में, तब ये इसको लिख रहे थे और ये अनफिनिश्ड रह गया था इनका the triumph of life. Next question देखते हैं 17, who wrote the poem the triumph of life. Triumph of life जो है किसने लिखी है ये? तो ये आपकी है शैली की लिखी हुई। जब इनकी डेथ हुई तब इन्होंने तब इसको ये अनफिनिश्ड रह गई थी फिर इनकी पोएम जिसको ये पूरा कर नहीं पाए थे। और इनका एक मेजर वर्क था, last major work. Shelley's Adonais is, Shelley की जो एडोनिस है ये क्या है? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राइट होगा, ए पास्टोरल एलिजी। शैली की एडोनिस एक पास्टोरल एलिजी है और पी बी शैली के द्वारा लिखी गई है ये, on the death of John Keats in 1821। 1821 में लिखी थी जॉन कीट्स की डेथ पर। और एडोनिस जो है ये रिटर्न हुई है mainly in classical pattern, classical pattern को फॉलो करके इन्होंने ये लिखी है। Next 19, Munoo is the central character of Mulk Raj Anand novel. जो मुन्नू होता है ये सेंट्रल करेक्टर होता है मुल्क राज आनंद के एक नोवेल का, उसका नाम बताना है। Coolie, untouchable, two leaves and a bird या फिर द विलेज। तो ये आपका कुली का एक कैरेक्टर है मुन्नू, बहुत ही फेमस कैरेक्टर है इनका। और जो मुन्नू होता है ये सेंट्रल कैरेक्टर होता है मुल्क राज आनंद के नोवेल कुली का, जो पब्लिश हुआ था 1936 में, 1936 में आया था। और मुन्नू जो होता है एक यंग हिल बॉय होता है, मतलब पहाड़ों का एक बच्चा होता है छोटा, जिसको मैदानी क्षेत्र में ला, ला, लाया जाता है, उसको सपना दिखाकर कि उसको बाहर की दुनिया दिखाई जाएगी और उसको काम दिया जाएगा, बट ऐसा नहीं होता। उसका बहुत ही एक्सप्लोइटेशन होता है सोशल जो है सोसाइटी में जाके, उससे बहुत ही मेहनत कराते हैं। ओके, नेक्स्ट देखते हैं twenty question, Mulk Raj Anand died in the year. Mulk Raj Anand जो थे वो कौन से ईयर में डाइड हुए थे? तो ये आपका 2004 में डेड हुए थे मुल्क राज आनंद, और ये एक इंडियन राइटर थे। इनका बर्थ 1905 में हुआ था, 1905 में इनका बर्थ हुआ था और 204 में, सॉरी 2004 में इनकी डेथ हुई थी। बर्थ इनका पेशावर में हुआ था और डेथ पुणे में हुई है। And he was a prominent Indian author of novels, short stories and critical essays. Next देखिए, which of the following poets was influenced by Godwin. इनमें से कौन सा पोएट था जो इन्फ्लुएंस था, प्रभावित था गॉडविन से? तो गॉडविन से जो थे वो शैली जो प्रभावित थे गॉडविन से, Shelley was influenced by Godwin. Next देखते हैं, which of question number 22, which one is a novel by Faulkner among the following. इनमें से कौन सा नॉवल फॉकनर के द्वारा लिखा गया है बताना है। तो 22 का राइट ऑप्शन है आपका C, the sound and the fury. Sound and the fury जो है ये फॉकनर के द्वारा लिखा गया एक एसे है आपका, मतलब नॉवेल है। बाकी the old man, old man and the sea है, ये हेमिंगवे का है। सन आल्सो राइजेस भी हेमिंगवे का है। Old man and the sea जो था इनका 1952 में आया था, old man and the sea. और द सन आल्सो राइजेस आया था 1926 में, द सन आल्सो राइजेस आया था इनका 1926। And of mice and man, ये भी ये जो है वर्क है इनका जॉन स्टेनबेक का, जो 1937 में आया था। और the sound and the fury था इनका फॉकनर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 23, Whitman's poem crossing Brooklyn Ferry contains. Whitman की जो पोएम थी क्रॉसिंग ब्रुकलिन फेरी, इसमें कितने सेक्शंस थे बताने हैं। तो ये इसके जो है 9 सेक्शंस थे इस पोएम में। और ये विटमैन्स की पोएम है क्रॉसिंग ब्रुकलिन फेरी, जो उन्होंने 1856 में लिखी थी। और इसको जो है, जो पोएम थी इनकी क्रॉसिंग ब्रुकलिन फेरी, इसको पहले सन डाउन पोएम कहा गया था, सन डाउन पोएम इसको कहा गया था। और बाद में जो था इसका नेम 1860 में, जो प्रेजेंट टाइटल है इसका क्रॉसिंग ब्रुकलिन फेरी, इस नाम से इसको 1860 में पब्लिश कराया गया। 24 क्वेश्चन देखते हैं। 24 में and miles to go before I sleep is a line from a poem by, जो लाइनें हैं and miles to go before I sleep बहुत ही फेमस लाइन है, ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा लिखी गई है। ओके, और रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो थे रॉबर्ट फ्रॉस्ट की पोएम थी stopping by woods on a snowy evening, जिससे लाइनें ली गई है। और ये जो पोएम थी stopping by woods on a snowy evening, ये 1922 में रिटर्न हुई थी और पब्लिश हुई थी फिर 1923 में, आफ्टर वन ईयर। 1922 में लिखी दी थी इन्होंने ये, और 1923 में इसको पब्लिश कराया गया। Next question number 25, which one of these is not a poem by Walt Whitman. Question number 25 में देखिए वॉल्ट विटमैन के द्वारा कौन सी पोएम इसमें से नहीं लिखी गई है। तो आपका यहाँ पर 25 का ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, ए डिस्टेंट लाइकनेस, ये इनके द्वारा नहीं लिखी गई है। बाकी when Lycus last in the dooryard bloomed, songs of myself और लीव्स ऑफ ग्रास, तीनों ही आपकी वॉल्ट विटमैन के द्वारा लिखी गई है, बट आपकी डिस्टेंट लाइकनेस नहीं है इनकी। ये पॉल बेली की एक पोएम है जो 1973 में लिखी थी पॉल बेली ने, और ये एक ब्रिटिश नॉवलिस्ट एंड क्रिटिक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 26, what was not a part of the attire of the Inches in Kamala Das poem the dance of Inches. जो पोएम थी द डांस ऑफ इंच कमला दास की, तो इसमें जो किन्नर होते हैं, ये इंच बोलते हैं किन्नर को, किन्नर होते हैं, उसकी अटायर में, उनकी पोशाक में क्या नहीं, इनमें से कौन सा पार्ट नहीं होता है। वाइट स्कर्ट्स नहीं होती, heavy jewellery, sorry heavy silver jewellery and jingling anklets, green tattoos on the cheek, बाकी सब होता है, बस हैवी सिल्वर ज्वेलरी नहीं होती है इनके पास, इनका पार्ट नहीं होता है वो। बी ऑप्शन राइट होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 27, though the dance of the Inches in Kamala Das poem by the same name was loud and frenzied, their songs were. तो जो 27 क्वेश्चन है आपका, इसका 27 में सी आपका सही होगा, सैड एंड मेलनकोली, जो उनके द्वारा गाना गाया जाता है, सॉन्ग गाया जाता है जो, वो सैड और मेलनकोली होता है, बहुत दुखी होता है। 28, despite the visual richness of the poem the dance of the Inches, Kamala Das creates an atmosphere of gloom and depression. Gloom और डिप्रेशन का एटमॉस्फेयर वो क्रिएट करते हैं कमला दास। ओके, 28 के बाद आता है 29। 29 क्वेश्चन देखते हैं। Frederick Henry the hero of Hemingway's novel A Farewell to Arms is a driver in. Frederick Henry जो होता है हेमिंगवे के novel a farewell to arms का हीरो होता है, और वो किसका ड्राइवर होता है बताना है। तो ये इटालियन आर्मी में एक ड्राइवर होते हैं। और फ्रेडरिक हेनरी जो होते हैं यंग अमेरिकन होते हैं एक, जो खुद को इंडियन आर्मी के एंबुलेंस के ड्राइवर के रूप में रखते हैं उसमें। और फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के ड्यूरिंग में जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हो रहा था तब ये इंडी सॉरी इटालियन आर्मी में एंबुलेंस ड्राइविंग कर रहे थे। And he is the main character in the novel Farewell to Arms 1929। Next देखते हैं, for which work was Ernest Hemingway awarded the Nobel Prize. Ernest Hemingway को कौन सा नोबेल प्राइज़ इनमें से मिला था? तो थर्टी का जो राइट ऑप्शन है आपका सी होगा, the old man and the sea. The old man and sea के लिए हेमिंगवे को जो है प्राइज़ मिला था, नोबेल प्राइज़, और ये इन्हें मिला था 1954 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 31, Count Greif is a character in Hemingway's. जो काउंट ग्रीफ होता है वो कौन से हेमिंगवे के कौन से प्ले में जो होता है करेक्टर आता है? तो 31 का आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा C, a farewell to arms. A farewell to arms में ये मिलता है हमें देखने को। और जो फेयरवेल टू आर्म्स है ये हेमिंगवे का एक वर्क है जो 1929 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 32, Nissim Ezekiel belongs to the dash community. तो जो निज़िम एस्किल्स थे वो आपको जेविश कम्युनिटी से बिलोंग करते थे निज़िम एस्किल आपके। और निज़िम एस्किल जो थे इनका बर्थ हुआ था 1924 में। निज़िम एस्किल का बर्थ 1924 में हुआ था और उनकी डेथ हुई थी 2004 में ही। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 33, टेनिसन्स पोएट्री रिप्रेजेंट्स। जो टेनिसन की पोएट्री होती है वो क्या रिप्रेजेंट करती है? Victorian prudery, Victorian spirit of questioning and loss of faith, Victorian compromise या फिर विक्टोरियन पेसिमिज्म। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन राइट होगा, विक्टोरियन कॉम्प्रोमाइज़। टेनिसन की जो पोएट्री होती है वो रिप्रेजेंट करती है विक्टोरियन कॉम्प्रोमाइज़ को। टेनिसन का बर्थ आपका कब हुआ था ये आपको बताना है, और डेथ कब हुई थी इनकी। चलिए 1809 में इनका बर्थ हुआ और इनकी जो डेथ थी वो 1892 में हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वेसेक्स रेफर्स टू। वेसेक्स किससे रेफर करता है? The home town of George Eliot, the reign where Bronte's sister lived, the reign in which Hardy's novel are set, या फिर द एरिया ऑफ स्कॉटलैंड। तो फ्रेंड्स 34 का जो है राइट ऑप्शन वो आपका सी होगा, the reign in which Hardy's novel are set. जिसमें हार्डी की नोवेल जो होते हैं सेट है वो पार्ट होता है Wessex. 35, Lucetta is a character in Hardy's. Lucetta जो है वो हार्डी के कौन से प्ले में मिलता है करेक्टर लुसेटा? तो ये आपका मेयर ऑफ कास्टर ब्रिज में देखने को मिलती है, the mayor of Casterbridge. और जो ये है हार्डी का नॉवल है, थॉमस हार्डी का। थॉमस हार्डी का बर्थ कब हुआ था? 1840 में, और उनकी डेथ 1928 में हो गई थी, 1928। और जो आपका ये the mayor of Casterbridge है ये आपका 1886 में आया था। Next, Under the Greenwood Tree is a novel by, जो अंडर द ग्रीनवुड ट्री है ये किसके द्वारा लिखा गया नोवेल है? तो यहाँ 36 का ऑप्शन नंबर ए राइट होएगा, थॉमस हार्डी के। थॉमस हार्डी ने लिखा है अंडर द ग्रीनवुड ट्री और ये इन्होंने पब्लिश हुआ था इनका एनिमोसली इन 1872। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Thomas Hardy's novel Under the Greenwood Tree is also known by another name, which of the four below is it? Thomas Hardy का जो नोवेल है अंडर द ग्रीनवुड ट्री, ये एक अनदर नाम से भी जान, जाना जाता है, इसको किस नाम से बुलाते हैं? और तो ये है द मेलस्टॉक क्वायर।
देखिए next question 38, to follow knowledge like a sinking star beyond the utmost bound of human thought, who write, who wrote these lines? किसने ये लाइनें लिखी हैं आपकी? P B Shelley, William Blake, Alfred Lord Tennyson या फिर रॉबर्ट ब्राउनिंग। तो ये लाइनें आपकी अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन के द्वारा लिखी गई हैं और ये लाइनें आपके यूलाइसिस से ली गई हैं, which was written by Tennyson in 1833। 1833 में ये रिटर्न की गई थी इनके द्वारा और आफ्टर 9 ईयर 1842 में ये पब्लिश की गई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 39, who is a Jewish origin? Jewish origin से इनमें से कौन था? कमला दास, आर के नारायण, निज़िम एज़ेकिल या फिर नन ऑफ दीज। तो इसमें से जे-, जेविश जो ओरिजिन था वो निज़िम एज़ेकिल थे ये, और निज़िम एज़ेकिल का जो बर्थ था वो 1924 को हुआ था और 2004 में इनकी डेथ हो गई थी, 2004। ओके, और इनका जो बर्थ था मुंबई में हुआ था, ये इंडियन राइटर थे। और कमला दास भी आपके इंडियन राइ-, इंडियन राइटर थी और आर के नारायण भी आपके इंडियन राइटर थे। नेक्स्ट देखिए, in which poem do the following lines occur? ये जो लाइन है आपकी कौन सी पोएम से ली गई है? Man for the field and woman for the hearth, man for the sword and the and for the needle she.
ये आपकी जो लाइनें हैं फोर्टी का राइट ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, द प्रिंसेस, प्रिंसेस से ली गई लाइनें हैं ये आपकी। और ये जो द प्रिंसेस है ये आपके टेनिसन के द्वारा लिखी गई थी 1847 में, टेनिसन के द्वारा लिखी गई है। और टेनिसन का जो बर्थ था वो 1809 में हुआ था और उनकी डेथ 1892 में हुई थी। 1809 में बर्थ और 1892 में इनकी डेथ हुई थी। चलिए क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 41। Rugby Chapel by Matthew Arnold is written in the memory of. जो रग्बी चैपल थी मैथ्यू अर्नोल्ड की, किसकी मेमोरी में लिखी गई थी? तो 41 का राइट ऑप्शन आपका थॉमस अर्नोल्ड है। ये इन्होंने अपने पिता थॉमस अर्नोल्ड की याद में लिखी थी। और जो ये पोएम थी इनकी, ये रग्बी चैपल इन्होंने 1867 में लिखी थी, 1867 में। देखिए मैथ्यू अर्नोल्ड का जो बर्थ था वो 1822 में हुआ था और इनकी डेथ 1888 में हुई थी। अर्नोल्ड की, ये अर्नोल्ड का बर्थ और ये डेथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 42, is there no life but these alone, madam और slave must be one, must man be one. The above lines are from. ये जो लाइनें हैं आपकी कहाँ से ली गई है 42 में? तो ये समर, ए समर नाइट की जो है ये लाइनें हैं और ये ए समर नाइट जो है ये मैथ्यू अर्नोल्ड के द्वारा लिखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टेनिसन रोड, टेनिसन ने इसमें से कौन सी वर्क जो है लिखा है इसमें? तो द कप जो है आपका टेनिसन का है। द कप जो है इनके द्वारा लिखी गई एक ट्रेजेडी है। और while Stratford is written by Robert Browning, जो आपकी स्ट्रेटफोर्ड है ये रॉबर्ट ब्राउनिंग का द्वारा लिखी गई है। द सिस्टर्स जो है ये शॉर्ट स्टोरी है जेम्स जॉयस की, द सिस्टर्स। और जो बोथवेल है ये पोएम है विलियम ई एटन की। Okay, next, Matthew Arnold was not a या एन, क्या नहीं थे ये एक पोएट, क्रिटिक, एसिस्ट या नॉवलिस्ट। तो जो मैथ्यू अर्नोल्ड थे आपके, ये आपके नॉवलिस्ट नहीं थे। ओके, बाकी पोएट, क्रिटिक और एसिस्ट थे ये, ऐसे भी लिखते थे और क्रिटिक भी थे और पोएट भी। इन्होंने बहुत सारी पोएम्स भी लिखी हैं। 45, C C Jupe is a character in, जो सी सी जूप है ये किस में है कैरेक्टर? तो ये आपका हार्ड टाइम्स में देखने को मिलता है आपका सी सी जूप ही, सॉरी सी सी जूप। और जो हार्ड टाइम्स है ये आपकी चार्ल्स डिकन्स के द्वारा लिखी गई थी और पब्लिश हुई थी 1854 में। चार्ल्स डिकन की, चार्ल्स डिकन्स का वर्क है। और चार्ल्स डिकन का जो बर्थ है वो एटीन फोर्टी, सॉरी, 1812 में हुआ था चार्ल्स डिकन का बर्थ, और 1870 में इनकी डेथ हो गई थी।
नेक्स्ट देखिए, who called Hamlet an artistic failure. Hamlet को एन आर्टिस्टिक फेलर किसने कहा था? तो 46 का जो राइट ऑप्शन है ये आपका टी एस इलियट है। इन्होंने आर्टिस्टिक फेलर जो है हैमलेट को बोला था। <clears throat> हैमलेट इज़ द, उन्होंने कहा था कि Hamlet is the Mona Lisa of literature, a work that is interesting, मतलब लिटरेचर का मोनालिसा है ये, कि ऐसा वर्क है ये कि इंटरेस्टिंग तो है but not a work of art, पर आर्ट का वर्क नहीं है। टी एस इलियट का जो बर्थ था वो आपका 1888 में हुआ था और 1965 में इनकी डेथ हो गई थी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, Shakespeare's the Tempest is a, जो शेक्सपियर का द टेम्पेस्ट है ये क्या है आपका? तो 47 का राइट ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। ये एक ट्रेजिक कॉमेडी थी शेक्सपियर के द्वारा लिखी गई द टेम्पेस्ट, और ये 1611 में इन्होंने लिखी थी। Shakespeare's Antony and Cleopatra is a, Shakespeare का जो एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा था ये क्या था? ये था इनका एक रोमन प्ले, इनके द्वारा लिखा गया एक रोमन प्ले था ये एंटोनी एंड क्लियोपेट्रा, और इन्होंने 1607 में लिखा था। Next 49, in 3 years she grew the little girl will be sportive as, 3 years she grew में जो लिटिल गर्ल है वो स्पोर्टिव होती है, तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी राइट होगा द फोन के रूप में। और 3 ईयर्स she grew ये विलियम वर्ड्सवर्थ का एक वर्क है। 50, who describes the ideal Commonwealth in the Tempest. Commonwealth, एक आदर्श कॉमनवेल्थ को रूप में किसको वर्णित किया गया है द टेम्पेस्ट में? तो आपका जो 50 वाला क्वेश्चन है, 50 का आपका गोंजालो जो है राइट ऑप्शन हो जाएगा डी, गोंजालो को आइडियल कॉमनवेल्थ के रूप में डिस्क्राइब किया गया है इसमें। 51 देखिए, in the following place which does not belong to the category to which the rest does. इनमें से कौन सा एक ऐसा प्ले है जो बाकी से की कैटेगरी से बिलोंग नहीं करता? ओथेलो आपकी ट्रेजेडी है, किंग लियर भी और हेमलेट भी, ये ग्रेट ट्रेजेडीज है शेक्सपियर की, बट जो टेम्पेस्ट है ये इनकी एक ट्रेजेडी नहीं है बल्कि ये इनका एक, अ, कॉमेडी है जो उन्होंने 1610 से 1611 के बीच में लिखी थी। Who is known as the fourth witch among Shakespeare's women character? Shakespeare की वीमेंस कैरेक्टर्स जो हैं उनके बीच में, अ, फोर्थ कैरेक्टर फोर्थ विच के रूप में कौन जाना जाती है? डेस्डिमोना, गर्टूड, लेडी मैकबेथ या फिर कॉर्डेलिया। तो आपके लेडी मैकबेथ जो थी ये फोर्थ विच के रूप में जानी जाती है। और जो आपका मैकबेथ था ये 1606 में लिखा गया था।
नेक्स्ट देखिए, Shylock is a character in Shakespeare's. जो शाइलॉक है शेक्सपियर के कौन से प्ले में जो है देखने को मिलता है? तो जो शाइलॉक है ये मर्चेंट ऑफ वेनिस में आता है, ऑप्शन नंबर बी राइट होगा यहाँ। और 1596 में इन्होंने ये लिखा था शेक्सपियर ने, द मर्चेंट ऑफ वेनिस। और मर्चेंट ऑफ वेनिस का जो सोर्स था वो था द ज्यू ऑफ माल्टा। नेक्स्ट देखिए 54, who is the author of Tintern Abbey. Tintern Abbey का ऑथर कौन है इसमें से? Matthew Arnold, John Keats, William Wordsworth या फिर कॉलरिज। तो William Wordsworth is the author of Tintern Abbey और इन्होंने ये वर्क लिखा था विलियम वर्ड्सवर्थ ने, और जब वो रिविजिटिंग गए थे bank of the Wey during a tour in 1798, मतलब 1798 में उन्होंने ये वर्क लिखा था अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, lyrical ballads comprises poems by Wordsworth and, जो लिरिकल बैलेड्स है उसमें वर्ड्सवर्थ के साथ कौन किसने और पोएम्स कंप्राइज की थी? तो ये आपके कॉलरिज थे। और लिरिकल बैलेड्स में टोटल 23 पोएम्स थी आपकी, जिसमें से जो 19 है वो आपकी वर्ड्सवर्थ की थी और बाकी जो 4 थी वो कॉलरिज के द्वारा दी गई थी इसमें। नेक्स्ट देखते हैं 56, शेक्सपियरियन ट्रेजेडी रिटन बाय, जो शेक्सपियर, शेक्सपियरियन ट्रेजेडी है वो किसके द्वारा लिखी गई है? Edward Dowden, A C Bartley, Dover Wilson या फिर विल्सन नाइट। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी जो है राइट होएगा, ए सी बार्टले के द्वारा शेक्सपियरियन ट्रेजेडी लिखी गई थी। When he was elected to the professorship of poetry in Oxford, जब उन्हें, अ, ऑक्सफोर्ड में पोएट्री के प्रोफेसरशिप के लिए इलेक्टेड उनको किया गया था, मतलब चुना गया था। नेक्स्ट देखिए 57, Shakespeare sonnets are in the following form. जो शेक्सपियर के सोनेट्स है वो कौन से फॉर्म में है? तो ये आपके एक जो है ऑप्शन ए इसमें सही होगा, 3 क्वार्टर्स एंड ए कॉपलेट। शेक्सपियरियन सोनेट में थ्री क्वार्टर्स, थ्री क्वार्टर्स एंड एक एक कॉपलेट देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखिए, name the poem from which of the following words have been quoted. इसमें से पोएम का नाम बताना है जिससे ये लाइनें ली गई हैं। For the gods approve the depth and not the tumult of the soul. तो जो 58 का राइट ऑप्शन है आपका, ये है आपका लाउडामिया। लाउडामिया से ही जो लाइनें हैं वो ली गई हैं और ये आपका नैरेटिव पोएम थी based on the Trojan war, Trojan war पर बेस्ड थी और ये 1815 में वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखी गई थी। नेक्स्ट देखिए, Hamlet's questions to be और नॉट टू बी मीन्स। हैमलेट का जो क्वेश्चन था टू बी और नॉट टू बी, इसका मतलब क्या था इसमें? टू किल क्लोडियस और not to kill him, to kill Gertrude और not to kill her, to marry Ophelia और नॉट टू मैरी हर, या फिर टू लिव और टू डाई। तो आपका यहाँ ऑप्शन डी ही सही होगा, टू लिव और टू डाई। इसका हैमलेट का जो क्वेश्चन था इसका मीनिंग ये होता है इसमें।
To live और टू डाई। नेक्स्ट देखिए 60, under the greenwood tree who loves to lie with me, this song has been sung by. Under the greenwood tree जो है <clears throat> who loves to lie with me, मेरे साथ कौन लेटना पसंद करेगा, this song has been sung by. तो ये किसके द्वारा गाना गाया जाता है? तो ये ऑप्शन नंबर ए इसमें राइट होगा, एमिन्स के द्वारा ये जो गाना है वो गाया जाता है और ये in as you like it में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who said it, one impulse from a vernal wood may teach you more of man, of moral evil and of good than all sages can. तो जो 61 का राइट ऑप्शन है आपका वो है द टेबल टर्न जो है उससे ये लाइन आपकी ली गई है। और टेबल टर्न किसके द्वारा लिखी गई है? ये आपकी वर्ड्सवर्थ के द्वारा लिखी गई है, एक पोएम है टेबल टर्न जो उन्होंने 1798 में लिखी थी। नेक्स्ट देखिए 62, every great poet is a teacher are the words of. Every great poet is a teacher, ये जो वर्ड्स थे आपके वर्ड्सवर्थ के थे और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, कई बार रिपीट हुआ एग्जाम में। और वर्ड्सवर्थ का आपका बर्थ कब हुआ था? 1770 में, और उनकी डेथ हुई थी 1850 में। Next, during his visit to France Wordsworth fell in love with a girl named. अपने फ्रांस के विजिट के दौरान जब वर्ड्सवर्थ एक लड़की के प्रेम में पड़ गए थे तो उसका नाम आपको बताना है कौन थी वो? कैथराइन थी, मैरी हैचिनसन, एनेटे वॉलन या फिर साइमन ली। तो फ्रेंड्स ये सी ऑप्शन राइट है, एनेटे वॉलन उस लड़की का नाम था। और जब ये वहाँ पर फ्रांस में अपने टूर पर गए थे तो इन्हें वहाँ पर एक लड़की से प्रेम हो जाता है और ये 1791 में वहाँ पर गए थे और उस लड़की का नाम था एनेटे वॉलन। और उन्होंने एक, इनकी एक डॉटर को बर्थ भी दिया था। फिर उनको एक बेटी हुई थी कैरोलाइन नाम जिसका रखा था इन्होंने 1792 में। और ये मैरी हचिनसन इनकी वाइफ का नाम है जिससे इनकी बाद में शादी हुई थी। एनेटे वोलन से इनकी शादी नहीं हो पाई थी, बट मैरी हचिनसन इनकी वाइफ थी। Next 64, for a handful of silver he left us, this line of Browning has a reference to. ये जो लाइन है ब्राउनिंग की किसके रेफरेंस में लिखी गई है? For a handful of silver he left us, ये लाइन है विलियम वर्ड्सवर्थ के बारे में ये लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर 64 में बी ऑप्शन आपका राइट होगा। नेक्स्ट देखते हैं 65, she is too supple for thee and her smoothness, her very silence and her patience speak to the people and they pity her. Who speaks this lines and about whom. ये लाइनें कौन बोलता है और किसके बारे में बोलता है? तो 65 का जो राइट ऑप्शन है आपका ये आपके Duke, spoken by Duke Frederick about Rosalind. Duke Frederick बोलते हैं रोजालिंड के बारे में ये लाइनें, तो यहाँ पर ऑप्शन, ऑप्शन जो है आपका सी हो जाएगा सही।
नेक्स्ट देखिए sixty six question, which Indian language plays a part in the Waste Land. कौन सी इंडियन लैंग्वेज जो है द वेस्ट लैंड में अपना पार्ट प्ले करती है? तो 66 का राइट ऑप्शन है आपका Sanskrit. Sanskrit language is a part of part in the Waste Land. Option number C यहाँ पर राइट होगा। और जो आपका द वेस्ट लैंड है ये किसके द्वारा लिखा गया है? टी एस इलियट के द्वारा लिखा गया वर्क है ये। Next, Rosalind is the daughter of Duke Senior, who is Celia's father. Rosalind जो है ड्यूक सीनियर की बेटी है, and who is the Celia's father, और सीलिया के फादर कौन है? तो ये थे आपके फेडरिक, ड्यूक फेडरिक की बेटी थी सीलिया। और जो कैरेक्टर हैं आपकी ये एज यू लाइक इट में देखने को मिलते हैं, और As You Like It William Shakespeare के द्वारा लिखा गया एक वर्क है। 68, where is Duke Senior staying after being deposed of his kingdom. जो ड्यूक सीनियर थे वो कहाँ पर रहे थे जब उनको उनके राज्य से निकाल दिया गया था? तो ये in the forest of Arden, option number C यहाँ पर सही होगा। फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में ये रहे थे। ये भी आपकी एज यू लाइक इट से ली गई है question. 69, sweet are the uses of adversity, the line this line speak by. Sweet are the uses of adversity, ये जो लाइनें हैं किसके द्वारा बोली गई है बताना है आपको। तो ये लाइनें आपकी ड्यूक सीनियर के द्वारा बोली जाती है, ऑप्शन बी राइट होगा। ड्यूक सीनियर बोलते हैं इन्हें एज यू लाइक इट में। Next, with the death of Macbeth, Macbeth की डेथ के साथ ही moral order is restored. Okay, तो 70 का जो राइट ऑप्शन है आपका वो सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 71, Wordsworth lived for 50 years among the. Wordsworth जो थे वो 50 ईयर्स के बीच, 50 ईयर्स रहे थे किसके बीच? तो ये थे ए क्यूम्बरलैंड डेल्समैन। यहाँ पर 71 का ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। At Rydal Mount, Cumberland Dalesman at Rydal Mount, इन्होंने अपने लाइफ के लास्ट ईयर्स वहीं पर बिताए थे। Next, one of the following is not by Wordsworth. इनमें से कौन सा वर्ड्सवर्थ के द्वारा नहीं लिखा गया है? Option A Michael, B resolution and independence, it is a beauteous evening, calm and free, और डी है द मे क्वीन। तो इसका राइट ऑप्शन आपका डी है, द मे क्वीन जो है ये विलियम वर्ड्सवर्थ के द्वारा नहीं लिखा गया है। जो मे क्वीन है ये आपका टेनिसन का एक वर्क है जो पब्लिश किया था इन्होंने 1845 में। ओके, द मे क्वीन टेनिसन का एक वर्क है, ये याद रखना है। और बाकी जो है आपके विलियम वर्ड्सवर्थ के वर्क है, जो माइकल है ये पब्लिश हुआ था 1800 में।
Michael और रिसोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस ये जो है इन्होंने 1807 में पब्लिश किया था after seven years of Michael. और and it is a beauteous evening calm and free, ये इनका एक सोनेट है जो 1807 में पब्लिश हुआ था। आई होप आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें एक बारी, और जो लोग चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के मिलते रहें आपको। 73, where is Macbeth castle located? Macbeth का जो कैसल है वो कहाँ पर लोकेटेड था, मतलब उसका जो महल था, दुर्ग था उसका। तो यहाँ पर डी ऑप्शन राइट होगा, एट इनवर्नेस। इनवर्नेस में इनका जो कैसल था वो लोकेटेड था। नेक्स्ट देखिए 74, what title did Macbeth originally have? जो मैकबेथ है उसका ओरिजिनल टाइटल क्या था? तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन नंबर बी है वो आपका राइट हो जाएगा 73 में, सॉरी 74 में, Thane of Glamis, B option यहाँ पे राइट होगा। Wordsworth learned that verse may build a princely throne on humble truth from, कहाँ से ली गई है वर्ड्सवर्थ ने, कहाँ से लर्न किया था? तो ये रॉबर्ट बर्न्स जो थे, ऑप्शन नंबर बी सही है, इनसे इन्होंने लर्न किया था। नेक्स्ट देखिए 76, Macbeth is a play by William Shakespeare about a, William Shakespeare का एक प्ले है मैकबेथ, ये किसके बारे में है? तो ये एक रेजिसाइड होता है, इसमें मतलब राजा की हत्या के बारे में है, रेजिसाइड बोलते हैं राजा की हत्या को, सुइसाइड बोलते हैं आत्महत्या, ब्लैकमेलिंग आपको पता ही है किसी और को धमकाना, और होमिसाइड जो है ये नर नरसंहार को बोलते हैं, नर हत्या मतलब इंसानों को जो मारने का होता है उसको होमिसाइड बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 77, in his quest for true significance of life on its simple level Wordsworth resembles. तो आपका 77 जो है इसका आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा George Crabbe, option number A. Next question देखते हैं 78। तो यहाँ पर आपको डायरेक्शंस दिए हैं 78 79 में, find out the correctly spelled word. Correctly spelled word आपको चूज़ करने हैं कौन से हैं। तो अप्रेंटिस है, अप्रेंटिस का मीनिंग क्या होता है आपका, सीखना किस चीज़ को, यानी कि जो प्रशिक्षु होते हैं उसको अप्रेंटिस बोलते हैं। और 78 का राइट ऑप्शन आपका ए ही हो जाएगा, A double P R E N T I C E, apprentice. 79 है ऑगर। ऑगर का जो आपका मीनिंग होता है वो आपको कमेंट बॉक्स में हमें बताना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका टीजीटी वाले practice set में भी आ चुका है और हमने आपको वहाँ पर इसका मीनिंग बताया था कि क्या है। तो यहाँ आपको करेक्ट स्पेलिंग हम बता देते हैं इसकी क्या है 79 की। तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट होगा 79 में। और इसका हिंदी मीनिंग आपको हमें कमेंट सेक्शन में प्लीज़ ज़रूर बताएं क्या है। नेक्स्ट डायरेक्शंस 80 से 84 के डायरेक्शंस दिए हैं जो Pick out the most appropriate word from the given words to fill in the blanks so as to make the sentence complete. और आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट वर्ड आपको चूज़ करके यहाँ पर डैश में भरना है इसको, ताकि आपका ये कंप्लीट होए। तो 80 का more than one clerk dash, more than one clerk, तो 80 में जो राइट ऑप्शन होगा आपका इज़ रिक्वायर्ड होगा, क्योंकि मोर देन वन क्लर्क यानी कि एक से ज़्यादा वहाँ पर क्लर्क चाहिए। जहाँ पर आपका मोर देन वन आएगा तो वहाँ पर आपकी इज़ रिक्वायर्ड आपका मतलब सिंगुलर जो आपकी वर्ब है वहाँ पर यूज़ होगी, तो बी ऑप्शन राइट होगा। 81 the captain along with the crew, जो कैप्टन थे वो क्रू के साथ ही आपके इज़ मिसिंग। तो जो आपका अलोंग विथ से सेंटेंस जुड़े होते हैं, दो नाउन जो अलोंग विथ से जुड़े हों, तो वहाँ पर पहले वाले ऑप्शन के हिसाब से, पहले वाले नाउन के हिसाब से आपकी वर्ब यूज़ करते हैं। 82 if she dash a minister she would help the poor, conditional sentence है यहाँ पर आपका ये। और जो कंडीशनल सेंटेंस होता है जब कोई किसी आपको अपने आप को कुछ मान लेता है, जैसे कि if she were a minister, कि यदि वह मिनिस्टर होती, मंत्री होती, तो वह गरीबों की हेल्प करती। तो यहाँ पर एक कंडीशन मानी गई है मिनिस्टर होने की, तो यहाँ पर आप वर यूज़ करेंगे। कभी भी कंडीशनल सेंटेंस में ऐसी स्थिति में वर ही यूज़ करते हैं, चाहे उसका सब्जेक्ट कुछ भी हो, सिंगुलर हो या प्लूरल, उससे कोई इसमें डिफरेंस नहीं आता। 83 I am fully dash the problems facing the industry, तो 83 का जो राइट ऑप्शन है आपका वहाँ बी होगा, alive to, I am fully alive to to the problems facing the industry. 84 देखिए, द रोमन्स वर डैश साइंस, जो रोमन थे वो क्या था, 84 का आपका आएगा इसमें डी ऑप्शन राइट होगा, बैड एट साइंस। ओके, देखिए यहाँ पर आपका बैड एट आया है, the Romans were bad at science, यानी कि रोमन्स जो थे वो साइंस में, उनकी साइंस अच्छी नहीं थी, साइंस उनकी बहुत बेकार थी। तो हम कभी जब किसी सब्जेक्ट के सामने हम बुरा क्या यूज़ करते हैं, बैड यूज़ करते हैं, तो बैड इन साइंस नहीं, बैड एट यूज़ करेंगे आप, उसके साथ प्रेपोजिशन एट यूज़ होगी। अगर हम यहाँ पर गुड यूज़ करते हैं, हम अच्छा शो करते कि ये सब्जेक्ट अच्छा है, या फिर Romans were good in science, तब हम वहाँ गुड के साथ इन यूज़ करते। सब्जेक्ट के पहले अगर गुड आया हो तो गुड इन लगाते हैं, अगर बैड शो कर रहा है कि उसमें तो बैड एट यूज़ करते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 85 से 86, four alternative ways of converting the direct speech into indirect speech are suggested for each of the following sentences, find out the correct one. आपको करेक्ट बताना है, यहाँ पर डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाना कर आपको चूज़ करना है ऑप्शन सही। तो देखिए 85 में Geeta said I did not do this deliberately, कि मैंने सब कुछ जानबूझकर नहीं किया है, गीता ने कहा। तो यहाँ पर Geeta said as it is होगा और इन्वर्टेड कॉमास को हटा के मैंने दैट लगाया। और आपका आई जो होता है फर्स्ट पर्सन है आपका, फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है, और सेकंड पर्सन जो होता है वो ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, और जो थर्ड पर्सन होता है आपका वो आपका चेंज नहीं होता, यानी कि नो चेंज उसमें हो जाता है। तो फर्स्ट पर्सन आपके अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट यानी कि शी बन जाएगा यहाँ पर, she did not, did not do this deliberately. तो यहाँ आपका जो है सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में चल रहा है, तो पास्ट इंडेफिनिट आपका किसमें जो है बदल जाता है, ये आपका पास्ट परफेक्ट में चेंज होगा। She had not done that deliberately. देखिए दिस का आप जब इनडायरेक्ट सेंटेंस किसी को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो दिस को हम दैट में कन्वर्ट कर देते हैं। ओके, आई होप आपको समझ आ ही गया होगा। Question number 86, make me another suits like this, he said to the tailor. Okay, उसने टेलर से कहा कि मुझे ऐसे ही और सूट बना दीजिए। तो यहाँ पर आपका आएगा he asked tailor, he asked the tailor to make, तो आपका make me another suit like this, this का आपको पता ही है दैट बन जाएगा। तो वैसे तो आपका दैट एक ही सेंटेंस में है आपका suit like that option number C में, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी ही करेक्ट होगा 86 का। बाकी आप जैसे पहले आपको मैंने आपको बताया है कि कैसे चेंज करते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको रूल्स अगर पता होंगे तो आप चेंज कर ही लेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 87, the meaning of the idiom to fish in troubled water is. जो ईडियम आपका to fish in troubled water is, इसका मीनिंग क्या होता है? तो 87 का राइट ऑप्शन आपका सी होगा, to get benefit in bad situation, किसी बुरी स्थिति में भी फ़ायदा पाना, to fish in troubled water. Okay, तो इसका मीनिंग होता है। Which of the following is not correct, इनमें से कौन सा नॉट करेक्ट है आपको बताना है इसमें। तो आपका जो 88 है इसमें आपका जो नॉट करेक्ट है वो डी है, डी आपका सही नहीं है। In indirect we uses would with I and we, हम आई और वी के साथ वुड नहीं शुड यूज़ करते हैं, पहली बात तो ये है। बाकी ये सेंटेंस पे डिपेंड करेगा बाकी तो। Option number A, in changing direct into indirect in imperative sentences the reported speech begins with let's या लेट्स। यस बिल्कुल, आपका जब इम्पेरेटिव सेंटेंस को हम इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो रिपोर्टेड स्पीच होती है जो वो लेट्स से स्टार्ट होती है हमारी। बी देखिए, in changing direct into indirect in assertive sentences the reported speech is changed according to subject. बिल्कुल यहाँ पर सही है ये भी, जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट चेंज करते हैं तो असर्टिव सेंटेंस में रिपोर्टेड स्पीच चेंज होती है सब्जेक्ट के according. C, in changing direct into indirect the reporting verb is changed according to subject in assertive sentences. जी बिल्कुल, यहाँ भी ये भी सही है। तो देखते हैं 89 क्वेश्चन आपका, which of the following words has correct spelling, इनमें से कौन से वर्ड की करेक्ट स्पेलिंग है? एसेसिन, तो 89 में आपकी ए ऑप्शन सही हो जाएगा, एसेसिन। ओके, और एसेसिन का जो मीनिंग होता है वो होता है किलर और मर्डरर, किसी को, किसी का हत्यारा। Next 90, which of the following statements is not correct with reference to English grammar. English grammar के रेफरेंस में इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट नहीं है बताना है। तो 90 का राइट ऑप्शन आपको बताना है। देखिए, when the word verb does not pass the action over to an object it is called an intransitive verb. सही है, जब कोई वर्ब अपना जो एक्शन है, वर्ब के साथ जो एक्शन यूज़ हुआ है वो ऑब्जेक्ट को रेफर नहीं करती तो उसको इंट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। सही है। Article the is used after all and both, ये भी सही है। द को ऑल एंड बोथ के बाद हम यूज़ करते हैं। C, when a singular noun is made to represent a whole class, तो आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही है। Only is always placed after the word. Not correct बताना था ना कि only is always placed after the word, कि वर्ड के बाद जो है ओनली ही ऑलवेज रखा जाता है, तो ये आपका रॉन्ग क्वेश्चन, रॉन्ग ऑप्शन हो जाएगा। देखते हैं next question 91, which of the following statements is not correct. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट नहीं है आपका बताना है। तो a and an are used before singular countable nouns, singular countable nouns के बिफोर जो है ए और एन यूज़ होते हैं, सही है ये आपका बिल्कुल। The is used before particular person और थिंग, किसी पर्टिकुलर पर्सन और थिंग के सामने द यूज़ करते हैं हम, मतलब किसी खास के सामने, सही है ये भी। Between relates a person thing is to two other people और थिंग्स, यस जो बिटवीन है वो दो ही लोगों के लिए यूज़ करते हैं हम, बाकी दो से ज़्यादा के लिए अमंग यूज़ करते हैं। A M O N G, among use करेंगे उसके लिए। Next, present perfect tense is used with just for currently completed action. तो जो करंटली कंप्लीटेड एक्शन होता है उसके लिए पास्ट परफेक्ट टेंस उसके लिए यूज़ नहीं करते। It is used with just for a recently completed action, मतलब जस्ट जो होता है जो बिल्कुल रिसेंटली एक्शन कंप्लीट हुआ है उसके लिए यूज़ किया जाता है। Next, which of the following is an example of reflexive pronoun. Reflexive pronoun का जो एग्जाम्पल है वो आपको बताना है इनमें से कौन सा है। तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का जो आपका एग्जाम्पल है वो है माई सेल्फ, 92 का माई सेल्फ इसमें हो जाएगा। बाकी देखिए next, which of the following words is misspelled, कौन सा वर्ड इसमें से मिसस्पेल्ड है। तो ऑब्नॉक्शियस, ऑफस्प्रिंग्स या प्रीसेज या फिर प्री प्रीमियर। तो 93 का राइट ऑप्शन है प्रीसेज, वो मिसस्पेल्ड है बिकॉज इसकी करेक्ट स्पेलिंग जो होती है वो होती है P R E S A J S A G E, presage. तो 3 ऑप्शन आपका यहाँ पर गलत होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डिकेडेंट, डिकेडेंट मीन्स, डिकेडेंट किसको बोलते हैं बताना है आपको। तो 94 का जो आपका ऑप्शन नंबर होगा वो होगा डिजेनरेट, इसका मीन्स डिजेनरेट होता है। नेक्स्ट फेलमेटिक मीन्स, फेलमेटिक का मीन्स क्या होता है? तो 95 का आपका राइट है इवन टेम्पर्ड, यानी कि बहुत ही जल्दी गुस्सा होने वाला। Next select the word opposite in meaning to the given word, आपको अपोजिट बताना है गिवन वर्ड का। फ्रूगल, फ्रूगल का आपको अपोजिट बताना है। तो यहाँ पर जो 96 का राइट ऑप्शन है वो है आपका एक्स्ट्रावेगेंट। ओके, नेक्स्ट देखिए 97 से 101 तक, choose the appropriate prepositions from the options given below each of the following sentences. इसमें से निम्नलिखित में से कौन सा सेंटेंस जो है वो प्रेपोजिशंस अप्रोप्रिएट के लिए सही दिया है। देखिए 97, Alpana is proud of her beauty, यहाँ पर आपका ऑफ यूज़ होगा, Alpana is proud of her beauty. Next 98, they arrived here dash dawn. Dawn बोलते हैं जो सुबह सुबह का समय होता है ना, सूरज निकलने के समय का, उसको बोलते हैं डॉन, यानी कि संध्या। तो 98 का जो राइट ऑप्शन है आपका एट होगा, D. Next Ayush shirt is different, Ayush की शर्ट है वो डिफरेंट थी, dash and cheaper than yours. तो 99 में जो होगा आपका फ्रॉम आएगा आपका, तो बी आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा फ्रॉम। नेक्स्ट देखिए, his wife is fond of music, तो 100 में जो है आपके यहाँ पर his wife is fond of music, उसकी जो पत्नी है वो म्यूज़िक की शौकीन है, तो यहाँ पर आपका ऑफ यूज़ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं 101, Atul is angry with his wife. Atul जो एंग्री है वो किस पर है, तो यहाँ डैश की जगह आपका विद यूज़ होगा, with his wife, C option right हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, read the following passage carefully and choose the correct answers from the options given below each question. यहाँ पर आपको पैराग्राफ दिया है जिसको पढ़कर आपको आंसर करने हैं पैराग्राफ के जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उनके। देखिए इसका या तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप खुद पढ़ लीजिए, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी बन जाती है फिर। तो मैं आपको क्वेश्चंस के आंसर बता देती हूँ, आप पैराग्राफ खुद रीड कर लेना। अगर आप चाहते हैं कि मैं पैराग्राफ भी रीड कराऊँ तो आप हमें कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएँ कि आप क्या चाहते हैं कि पैराग्राफ्स की आपको पूरा पढ़ के बताएँ या फिर आप ऐसे खुद पढ़ के मैं बस क्वेश्चन आंसर्स आपको बता दूँ। ओके, देखिए next 102, which of the following is false about mister अरस्तु। मिस्टर अरस्तु के बारे में इनमें से कौन सा जो है फॉल्स है बताना है। तो 102 का राइट ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, he was a descendant of the Nizam's family. Next 103, the roof of the library had carvings made of which wood. तो किस लकड़ी से बने थे कार्विंग्स जो है लाइब्रेरी की छत के। तो 103 का राइट ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, walnut. Next, name, name the author of the book that mister Hussain found on his house first day as the librarian. Mister Hussain को मिलती है अपने फर्स्ट डे लाइब्रेरियन के रूप में उन्हें। तो 104 का राइट ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, अल्फ्रेड ईस्ट। नेक्स्ट देखिए 105, the books at the library were collected by. जो लाइब्रेरी में बुक थी वो कलेक्टेड किसके द्वारा थी? तो 105 का राइट सी हो जाएगा, the Nizam's family. Okay, next 106, which part of the place is an imitation of the Windsor palace. कौन से इसमें विंडसर पैलेस की जो है इमिटेशन है एक, कौन से महल? तो है 106 का राइट ऑप्शन बी हो जाएगा, द लाइब्रेरीज रूफ। नेक्स्ट देखते हैं 107, choose the option which is closet in meaning to the given word in capitals. जो कैपिटल में वर्ड दिए गए हैं तो उनका क्लोजेट मीनिंग आपको चूज़ करना है। 107 परसुएसिव, परसुएसिव का मीनिंग बताना है क्या होता है। तो आपका इसका मीनिंग होता है प्रभावपूर्ण, और इसका जो सिनोनिम्स होता है वो होता है इम्प्रेसिव।
108 एलिविएट, एलिविएट का मीनिंग बताना है।
मीनिंग होता है आपका मिटिगेट, यानी कि कम करना इसको बोलते हैं। तो यहाँ आपका डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, मिटिगेट और कम करना इसको कह सकते हो आप एफ्लुएट को। नेक्स्ट फ्यूटिवली, फ्यूटिवली का मीनिंग बताना है क्या होता है। तो 109 का राइट ऑप्शन है आपका स्टील्थी, यानी कि गुप्त रूप से कुछ भी करना है, रहस्य में जो जिसको बोलते हैं आप, ठीक है, क्वाइटली चुप होता है। Next 111, read the following passage carefully and answer the questions given below it. आपको नीचे क्वेश्चन जो है इसके नीचे दिए गए हैं पैराग्राफ के, इसको रीड करके उनके आंसर्स करने हैं। एक पहले आया है आपका पैराग्राफ, दूसरा है ये, इसको भी आप वीडियो को रोक के या तो स्क्रीनशॉट ले लें या खुद पढ़ लें। वीडियो को रोक के 2-5 मिनट का काम है, ठीक है, ओके।
चलिए क्वेश्चन देखते हैं 110, what is the important for evolution. Evolution के लिए क्या इंपॉर्टेंट है बताना है। तो 110 में जो है आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, जेनेटिक वेरिएशन। नेक्स्ट, सब sub Saharan Africa has lost how many black rhino genetic lineage in 200 years. तो 100 जो इलेवन है इसका राइट ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, 44। नेक्स्ट देखिए question number 112, genetically unique black rhinoceros has been lost in all of the following countries except. तो 112 में जो है आपका ए सही होगा, तन-, तंजानिया। तंजानिया की बात हो रही है यहाँ पे। Next, from the second half of the twentieth century what has caused a dramatic fall in black rhinoceros populations. तो 113 का राइट ऑप्शन आपका ए हो जाएगा, poaching. नेक्स्ट 114, नेक्स्ट देखिए genetic diversity is proportional to, जो जेनेटिक डाइवर्सिटी होती है वो प्रोपोर्शनल होती है टू। तो 114 में जो है आपका राइट ऑप्शन होगा B, the ability of a species to survive and reproduce. देखिए आपका 115 से 119 तक आपको सेंटेंस को केयरफुली पढ़ के फाइंड करनी है आपको एरर सेंटेंस में। The error lies in any one part of the sentence, किसी भी पार्ट में सेंटेंस के एरर हो सकती है। If there is no error in the sentence choose option D. तो आपको ऑप्शन नंबर डी चूज़ करना है अगर आपको एरर नहीं लगती किसी सेंटेंस में। देखिए 115, despite of continuing pain, despite of continuing pain मतलब बहुत ज़्यादा दर्द के बावजूद भी she worked at her temporary summer job most of the week. फिर वह पूरे मतलब हफ्ते अपने जॉब करती रही, काम करती रही अपने। तो सबसे इम्पोर्टेंट रूल यहाँ पर डेस्पाइट ऑफ, डेस्पाइट ऑफ कभी भी डेस्पाइट के साथ ऑफ प्रपोजिशन यूज़ नहीं हो, की जाती है। इन स्पाइट ऑफ की जगह इन स्पाइट के साथ तो हमेशा पेयर में चलती है, ऑफ इन स्पाइट ऑफ तो आता है बट डेस्पाइट ऑफ आपका कभी नहीं होता। यहाँ पर ऑफ हटाना पड़ेगा आपको, डेस्पाइट कंटिन्यूइंग पेन आएगा, तो ए पार्ट में इसकी एरर हो जाएगी। Next 116, as soon the film started I developed an irritating headache, या फिर नो एरर। तो 116 में देखिए आपका एज सून, आपको पता है एज सून एज होता है कभी भी, आपका एज सून नहीं होता। एज सून एज यहाँ पर आपको एज ऐड करना पड़ेगा, as soon as the film started. Okay, यहाँ भी आपका ए में ही एरर होगा। नेक्स्ट देखते हैं 117, he applied for an employment in an office, या फिर नो एरर।
ही अप्लाइड, उसने अप्लाई किया फॉर एन एम्प्लॉयमेंट, एक रोजगार के लिए, इन एन ऑफिस, एक ऑफिस जो आपका 117 है, इसमें एम्प्लॉयमेंट जो दिया गया है वो आपका अनकाउंटेबल नाउन है और कभी भी अनकाउंटेबल नाउन जो है इसके साथ एन यूज़ नहीं होता है, इसलिए यहाँ पर आपका ए जॉब होगा एन एम्प्लॉयमेंट की जगह। यहाँ पर आप ए जॉब यूज़ करेंगे, ऑप्शन नंबर ए में ही आपकी एरर होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 118, though we drove fast the train left before we could reach the station. हमारे वहाँ जाते मतलब हम बहुत तेज़ गए बट ट्रेन जा चुकी थी हमारे स्टेशन पहुँचने से पहले ही। देखिए कभी भी आपका सेंटेंस बिफोर या आफ्टर से कभी भी जुड़ा हुआ हो तो आपके दोनों तरफ के सेंटेंस पास्ट में होते हैं, बट जो काम पहले हो चुका है वो पास्ट परफेक्ट में और जो बाद में हुआ है वो पास्ट इंडेफिनिट में। जैसे कि ट्रेन जा चुकी थी हमारे स्टेशन पहुँचने से पहले, तो स्टेशन बाद में पहुँचे, पहले ट्रेन गई तो पहले द ट्रेन हैड लेफ्ट, यहाँ पर आपका ट्रेन हैड लेफ्ट ही होगा before we could reach the station. Okay, तो 118 में यहाँ पर आपका the train had left use होगा द ट्रेन लेफ्ट की जगह। Next one Indian virtue that has impressed me greatly, एक जो इंडियन वर्चू है मतलब गुण है वो इम्प्रेस करता है मुझे बहुत ज़्यादा, एंड टच मी डीपली, और मुझे बहुत गहराई में टच कर जाता है, वो the Indian people's freedom of rancour, जो आज़ादी के लिए जो द्रोह था, मतलब द्रोह आज़ादी के लिए वो लोगों का, भारतीय लोगों का, वो मुझे मतलब अंदर तक टच कर जाता है। 119 में आपका इस वॉज की जगह आपका इजी यूज़ होगा, क्योंकि जब फैक्ट की बात करते हैं हम तो फैक्ट में हमेशा ही प्रेजेंट टेंस यूज़ होता है, ना कि पास्ट। ओके, तो ऑप्शन नंबर जो आपका सी हो जाएगा, इसमें आपका एरर है वॉज, वॉज की जगह इज यूज़ करेंगे। 120 को देखिए आपका क्या है, the meaning of to sit on the fences, यहाँ पर आपको ईडियम दिया गया है और इसका मीनिंग आपको बताना है क्या होता है to sit on the fence. तो 120 में आपका राइट है A, to avoid taking sides. Okay, next देखिए 121, the meaning of read between the lines is, read between the lines का जो मीनिंग है वो क्या है, तो 121 का सी राइट हो जाएगा, find more meaning than the words appear to express. Okay, next देखिए 122, the meaning of mare's nest, mare's का जो नेस्ट होता है उसका मीनिंग बताना है, तो आपका जो 122 है इसका राइट हो जाएगा ए, ए फॉल्स इन्वेंशन, यानी कि एक जो गलत आविष्कार होता है वो।
नेक्स्ट देखिए, the meaning of maiden speech is, maiden speech का जो मीनिंग होता है वो होता है आपका फर्स्ट स्पीच, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। 124, a figure of speech in which two terms opposite in meaning are placed side by side in a phrase is known as. तो जब आपका टू टर्म्स आपका अपोजिट रखे जाते हैं, place side by side, side by side रखे जाते हैं इन ए फ्रेज, एक फ्रेज में ही, तो वो जाने जाते हैं आपके ऑक्सीमोरन के नाम से। ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा। देखिए 125, what figure of speech has been used in the following lines. इन लाइन में कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज़ किया गया है बताना है। Let not ambition mock their useful toil. तो यहाँ पर जो है आपका एम्बिशन को पर्सोनिफाइड किया गया है और इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका राइट होगा, पर्सोनिफिकेशन। ओके, तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। आपके 125 क्वेश्चन आज के पूरे हुए। तो आपके लिए हम थर्ड practice set जो है आपका जल्दी लेकर आएंगे।